हेलो, opclasses के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आप सभी का एक बार पुनः स्वागत है। आज हम लोगों को पढ़ने हैं 9 अगस्त 2020 के मोस्ट एक्सपेक्टेड करेंट अफेयर्स। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं पहला प्रश्न। पहला प्रश्न है, भारतीय रेल मंत्री पीयूष गोयल ने किस राज्य के देवलाली नासिक से देश की पहली किसान रेल का शुभारंभ किया है? तो हाल ही में देश के रेल मंत्री पीयूष गोयल ने कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर के साथ महाराष्ट्र के कहाँ के महाराष्ट्र के नासिक में स्थित देवलाली से बिहार के दानापुर तक पहली किसान रेल का उद्घाटन किया है। यह रेल देवलाली से दानापुर तक 32 घंटे में पहुंचेगी और इसके दौरान वह 1519 किलोमीटर की यात्रा करेगी। इस ट्रेन की खासियत यह है कि इसका प्रत्येक कोच कोल्ड स्टोरेज के तौर पर काम करेगा, जिसमें फल, सब्जियां, दूध तथा मांस ले जाया जाएगा। यह ट्रेन हफ्ते में एक बार चलाई जाएगी। चलिए देखते हैं दूसरा प्रश्न आज का। दूसरा प्रश्न है, फ्यूचर ब्रांड इंडेक्स 2020 में भारत के किस ब्रांड को दूसरे सबसे बड़े ब्रांड के तौर पर रैंकिंग मिली है? तो हाल ही में जारी फ्यूचर ब्रांड इंडेक्स में भारत की रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड को दूसरे सबसे बड़े ब्रांड के तौर पर रैंकिंग मिली है। पहली बार रिलायंस इस इंडेक्स में शामिल हुआ है और पहले स्थान पर इस इंडेक्स में है आपका एप्पल, तीसरे स्थान पर है आपका सैमसंग, चौथे स्थान पर है एनवीडियो, पांचवें स्थान पर है मोताई, छठवें स्थान पर है नाइकी, सातवें स्थान पर है माइक्रोसॉफ्ट, आठवें स्थान पर है एएसएमएल, नौवें स्थान पर है पेपाल नवे तथा दसवें स्थान पर नेटफ्लिक्स है। यह जो सूचकांक है वो पिछले छह वर्षों से जारी किया जा रहा है तथा बात की जाए अगर रिलायंस इंडस्ट्रीज की तो रिलायंस इंडस्ट्रीज का वर्तमान में मार्केट कैप 14 लाख करोड़ से भी अधिक है। चलिए देखते हैं हमारा आज का तीसरा प्रश्न। तीसरा प्रश्न है, हाल ही में राष्ट्रीय हथकरघा दिवस मनाया गया, प्रतिवर्ष यह दिवस कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय हथकरघा दिवस मनाया जाता है आपका 7 अगस्त को। 7 अगस्त 1905 को भारत में चलाया गया था आपका स्वदेशी आंदोलन और उसी की तर्ज पर राष्ट्रीय हथकरघा दिवस मनाया जाता है। राष्ट्रीय हथकरघा दिवस की शुरुआत हुई थी वर्ष 2015 से, यानी वर्तमान में 2020 में जो राष्ट्रीय हथकरघा दिवस मनाया जा रहा है वह छठवां हथकरघा दिवस है। चलिए देखते हैं हमारा आज का चौथा प्रश्न। चौथा प्रश्न है, हाल ही में कृत्रिम बुद्धिमत्ता के उपयोग पर उत्कृष्टता केंद्र की स्थापना हेतु भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण ने किस संस्थान के साथ समझौता किया है? तो हाल ही में कृत्रिम बुद्धिमत्ता के उपयोग पर उत्कृष्टता केंद्र की स्थापना हेतु एनएचएआई यानी national highway authority of India ने भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान दिल्ली के साथ समझौता किया है। चलिए देखते हैं हमारा आज का अगला प्रश्न क्या है। अगला प्रश्न है, भारत में भारत का पहला देशभक्ति फिल्म फेस्टिवल महोत्सव शुरू हुआ है। यह फिल्म फेस्टिवल किस निकाय द्वारा आयोजित किया जा रहा है? तो भारत का पहला देशभक्ति फिल्म फेस्टिवल राष्ट्रीय फिल्म विकास निगम द्वारा शुरू किया जा रहा है। इस फिल्म फेस्टिवल के दौरान देशभक्ति से ओतप्रोत फिल्में दिखाई जाएंगी, जिनमें रिचर्ड एटनबरो की गांधी भी शामिल है। रिचर्ड एटनबरो द्वारा उन्नीस सौ बयासी में गांधी फिल्म का निर्देशन किया गया था। इस फिल्म के अलावा Chittagong, Tango Charlie, Khakee, Battalion 609 आदि फिल्मों का भी प्रदर्शन किया जाएगा। यह जो फिल्म फेस्टिवल है वो 7 अगस्त से 21 अगस्त तक चलाया जाएगा तथा कुल 43 फिल्मों का प्रदर्शन इसमें किया जाएगा। चलिए देखते हैं हमारा आज का अगला छठवां प्रश्न। छठवां प्रश्न है, हाल ही में किसे संघ लोक सेवा आयोग का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो हाल ही में प्रदीप कुमार जोशी संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष बनाए गए हैं, जिनका कार्यकाल 4 अप्रैल 2022 तक रहेगा। अगर बात की जाए प्रदीप कुमार जोशी की, तो प्रदीप कुमार जोशी इससे पहले मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग तथा छत्तीसगढ़ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष रहे थे। प्रदीप कुमार जोशी के पहले यूपीएससी के अध्यक्ष थे अरविंद सक्सेना। अगर बात की जाए यूपीएससी की, तो यूपीएससी एक संवैधानिक निकाय है जो भारत में आईएएस जैसी परीक्षाओं का आयोजन करता है। संविधान के अनुच्छेद 315 से लेकर 323 तक आपकी यूपीएससी का वर्णन है। तथा यूपीएससी की जो स्थापना है वो हुई थी 1 अक्टूबर 1926 को। चलिए देखते हैं हमारा आज का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, निम्न में से किसने बैंकों को म्यूचुअल फंड के माध्यम से बांड में निवेश करने की अनुमति दे दी है? तो हाल ही में भारतीय रिजर्व bank ने बैंकों को म्यूचुअल फंड के माध्यम से निवेश करने की अनुमति दे दी है। अगर बात की जाए आरबीआई की, तो आरबीआई भारत का केंद्रीय bank है जिसकी स्थापना 1 अप्रैल 1935 को हुई थी। इसकी स्थापना के लिए आरबीआई एक्ट 1934 के प्रावधानों को लागू किया गया था। आरबीआई का पहले कार्यालय कोलकाता था, लेकिन 1937 में इसे स्थानांतरित करके मुंबई लाया गया। आरबीआई के पहले गवर्नर जो थे वो थे आपके सर ऑसबॉर्न स्मिथ, जबकि स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद आरबीआई के गवर्नर सीडी देशमुख हुए। वर्तमान में आरबीआई के गवर्नर शक्तिकांत दास हैं। आरबीआई के पूरे भारत में 29 क्षेत्रीय कार्यालय हैं।
चलिए देखते हैं हमारा आज का अगला आठवां प्रश्न। आठवां प्रश्न है, दिल्ली हाई कोर्ट ने किस यूनिवर्सिटी को फाइनल ईयर स्टूडेंट के लिए ऑनलाइन ओपन एग्जामिनेशन आयोजित करने की अनुमति दे दी है? तो हाल ही में दिल्ली हाई कोर्ट ने डीयू यानी दिल्ली यूनिवर्सिटी को ऑनलाइन ओपन एग्जामिनेशन आयोजन करने की अनुमति दे दी है। चलिए देखते हैं हमारा आज का अगला नौवां प्रश्न। नौवां प्रश्न है, हाल ही में महिंद्रा राजपक्षे की पार्टी ने श्रीलंका के संसदीय चुनाव में जीत हासिल की है। महिंद्रा राजपक्षे किस पार्टी का नेतृत्व करते हैं? तो महिंद्रा राजपक्षे करते हैं श्रीलंका पीपुल्स फ्रंट पार्टी का नेतृत्व। गोटबाया राजपक्षे तथा महिंद्रा राजपक्षे दोनों भाई हैं, जबकि गोटबाया राजपक्षे श्रीलंका के वर्तमान राष्ट्रपति हैं, जिन्होंने हाल ही में महिंद्रा राजपक्षे को श्रीलंका का पीएम नामित किया है। महिंद्रा राजपक्षे के पहले श्रीलंका के जो प्रधानमंत्री थे वो थे आपके रनिल विक्रमसिंघे। चलिए देखते हैं हमारा आज का अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा 8 अगस्त 2020 को राष्ट्रीय स्वच्छता केंद्र का उद्घाटन प्रस्तावित किया गया है। राष्ट्रीय स्वच्छता के संदर्भ में सत्य कथन है। तो अगर इस संदर्भ में देखा जाए तो सत्य कथन ये है कि ये केंद्र स्वच्छ भारत मिशन की सफलता से अवगत कराएंगे। इस केंद्र की स्थापना के समय पीएम नरेंद्र मोदी ने गंदगी भारत छोड़ो का नारा दिया है। 8 अगस्त 2020 का क्वेश्चन ऑफ द डे था आपका, दक्षिण भारत की नदियों में सबसे लंबी नदी है। तो दक्षिण भारत की नदियों में सबसे लंबी नदी है आपकी गोदावरी। और सही उत्तर देने वालों में है समीक्षा श्रीवास्तव, सोनाली मौर्य, विजय लोको पायलट, मयंक मौर्य, अनुराग बादल, फूल कुमार, दिलीप कुमार, सुशील पुरोहित, मानवेंद्र सिंह, अजय कुमार मौर्य, निक्की तिवारी, वैष्णवी तिवारी, अर्जुन सिंह, दीक्षा कुशवाहा, गोलू कुशवाहा, राजा भैया, राघवेंद्र राजपूत तथा संगम। सभी को बहुत बहुत बधाई। अगर बात की जाए गोदावरी नदी की तो गोदावरी नदी को कहा जाता है दक्षिण की गंगा। यह महाराष्ट्र के नासिक में त्र्यंबक नामक पहाड़ी से निकलकर कुल चौदह सौ पैंतालीस सॉरी चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर की दूरी तय करती हुई पश्चिम बंगाल के राजमुंद्री के पास बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। आज का हमारा क्वेश्चन ऑफ द डे है, भारत में निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत पंचायती राज प्रणाली की व्यवस्था की गई है? मूल कर्तव्य, मौलिक अधिकार, नीति निर्देशक तत्व या फिर ये सभी। आपको अपना उत्तर नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। तो ये था आपका 9 अगस्त 2020 का करंट अफेयर्स का सेशन। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।